हाँ you guys, तो कैसे हैं हम सभी? I hope आप सभी अच्छे हो गए। आपका स्वागत है gyanm shiksha की अगली वीडियो सेगमेंट में। आज मैं बात करूंगा फिर से RBI के बारे में। पिछली वीडियो में हमने RBI की एस्टेब्लिशमेंट जानी थी, कौन-कौन से उसमें मेंबर्स होंगे उसके बारे में बात की थी। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फंक्शंस के बारे में, वो कौन-कौन से फंक्शन परफॉर्म कर सकती है और वो कौन-कौन से फंक्शन परफॉर्म नहीं कर सकती। आज हम उसके बारे में जानेंगे और हम जान लेंगे कि इसमें पेनल्टीज़ क्या-क्या दी गई हैं। अगर कोई व्यक्ति जो है वो कोई ऑफेंस कमिट करता है या उसको जो कहा गया है वो नहीं करता, क्या उसको पनिशमेंट हो सकती है, उसके बारे में आज की इस वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, ज़रा सी स्किप मत करिएगा। इस वीडियो को पूरा देखने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी से। सबसे पहले जो गाइस आप सभी को पता होना चाहिए, RBI जो है वो हमारी central bank of india है, सारे इंडिया की बैंक की सुप्रीम बैंक है। ओके ओके ये सारी बैंक को सुपरवाइज करती है। ओके, इसके हम फंक्शन जान लेते हैं वन बाय वन। सबसे पहला फंक्शन है कि ये करेंसी को कंट्रोल करती है। इसके पास करेंसी अथॉरिटी है। मतलब कि करेंसी अथॉरिटी का मतलब क्या है कि ये पूरे इंडिया की करेंसी को कंट्रोल करेगी। यही सारा इंडिया के इंडिया में जितने भी मनी है उन सभी को कंट्रोल करेगी और ये देखेगी कितनी मनी जो है मार्केट में इशू करनी है। ओके, आगे बात करते हैं इशू नोट्स। ये इशू जो नोट्स इशू कर सकती है, लेकिन ये नोट उतना ही इशू कर सकती है जितना कि इसके पास कॉइन, बुलियंस एंड सिक्योरिटीज़ हों। ये उतना ही नोट इशू कर सकती है। उसके इनके पास कॉइन्स, बुलियन एंड सिक्योरिटीज़, इसके बदले ये जो है नोट्स इशू करेगी। और इनके जो डिनोमिनेशन भी फिक्स्ड हैं। आपको पता होगा गाइस कि एक रुपीस का कॉइन जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट RBI इशू नहीं करती। एक रुपये का कॉइन जो है वो इशू करता है फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा। फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा एक रुपये का कॉइन इशू होता है। बाकी दो से लेकर दस थाउजेंड तक, टेन थाउजेंड तक ये नोट इशू कर सकती है। RBI के पास ये पावर है कि वो दो रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये तक जो है वो नोट इशू कर सकती है। ओके, ये है इसका इशू डिनोमिनेशन। और जो इशू डिपार्टमेंट है बैंक का वो नोट इशू करेगा, लेकिन कॉइन जो है वन रुपीज़ का कॉइन इशू कौन करेगा? वन रुपीज़ का कॉइन इशू करेगा फाइनेंस मिनिस्टर। फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है वन रुपी का कॉइन जो है वो इशू करती है। आगे बात करते हैं कि ये जो है ये बैंकर टू गवर्नमेंट भी है। बैंकर टू गवर्नमेंट कैसे है? जो भी गवर्नमेंट का लेन देन है पैसों का, यही ध्यान रखती है। ये, यही इसके पास ही ऑब्लिगेशन है कि जिसको गवर्नमेंट ने पैसे देने हैं ये उनको पैसे देगी, और जिसको गवर्नमेंट ने पैसे लेने हैं वो उससे पैसे लेगी। गवर्नमेंट के बिहाफ पे ये वर्क करेगी। RBI के पास सोलली मोनोपोली है। ओके, RBI ही गवर्नमेंट के पैसों का लेन देन करती है। RBI बनी ही इसलिए थी क्योंकि वो गवर्नमेंट के पैसों का जो है मैनेज कर सके, गवर्नमेंट के पैसों को मैनेज कर सके और बैंकिंग सेक्टर को आगे लेके जा सके। ये बैंकर्स टू बैंक है। बैंकर्स टू बैंकर मतलब कि RBI जो है, RBI बैंक्स को, जो छोटी बैंक्स होती हैं, स्टेट बैंक्स होती हैं, उनको जो है लोन प्रोवाइड करती है, उनको पैसा देती है for the less rate of interest and less rate of interest पे देती है और कि उनको जो है मनी प्रोवाइड करती है। ओके, ये बैंकर्स टू बैंक है और ये सुपरवाइज़र ऑफ बैंक है। सुपरवाइज़र ऑफ बैंक ये सारी बैंकों का ध्यान भी रखती है, कौन कहाँ पे इन्वेस्ट कर रहा है, कौन कहाँ किसी को लोन दे रहा है, ये भी सारा ध्यान रखती है। और ये फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट भी करती है और कंट्रोल करती है, जो बाहर से मनी आई है उसको भी कंट्रोल करती है। ओके गाइस, ये मॉनिटरी डाटा भी बनाती है, कितना पैसा जो है कहाँ पे लग रहा है, कहाँ पे इन्वेस्ट हो रहा है, ये सारा देख रेख करती है। ओके, और ये सारे पैसों का जो है ये कंट्रोल करती है, सारे पैसों को कंट्रोल करती है, मैनेज करती है। ओके, और ये जो छोटी बैंक्स होती हैं उनको प्रमोट भी करती है, उनको ग्रोथ में लाने के लिए हेल्पफुल करती है। लाइक एग्रीकल्चर बैंकों की जो स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स होंगी या कमर्शियल बैंक्स होंगी, उनको जो है उनकी ग्रोथ में हेल्प करती है और ये सोसाइटी में भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है रोल प्ले करती है। आगे हम बात करते हैं कि RBI क्या-क्या चीज़ें नहीं कर सकती। सबसे पहली बात है RBI जो है अपने शेयर्स खुद परचेस नहीं कर सकती, इसके पास जो है अपने शेयर परचेस करने का कोई हक नहीं है। और RBI जो है किसी को भी डायरेक्ट जो है लोन नहीं दे सकती, किसी भी कंपनी को डायरेक्ट लोन नहीं दे सकती, ये भी RBI के रूल के खिलाफ है। RBI कोई भी शेयर परचेस नहीं कर सकती, किसी भी अदर बैंकिंग कंपनी का शेयर परचेस नहीं कर सकती। RBI कोई भी जगह परचेस नहीं कर सकती, जगह मतलब place, immovable property RBI purchase नहीं कर सकती, एक्सेप्ट अपने ऑफिस को बनाने के लिए अगर उसको कोई जगह चाहिए तो वो परचेस करेगी, लेकिन अदरवाइज़ RBI कोई भी परचेस नहीं कर सकती। परचेस करना होगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी, RBI नहीं करेगी। ओके, आगे हम बात करते हैं कि RBI लोन्स नहीं दे सकती सिक्योरिटीज़ पे या फिर शेयर्स पे RBI लोन नहीं देगी। RBI कोई भी इंटरेस्ट जो है वो नहीं देगी किसी को भी, किसके ऊपर, करंट अकाउंट के ऊपर या डिपॉजिट के ऊपर जो RBI है वो इंटरेस्ट नहीं देगी। ये थे गाइस फंक्शन जो कि प्रोहिबिटेड बाय द RBI थे। आगे हम बात करते हैं पेनल्टीज़ की। जल्दी जल्दी हम देख लेते हैं पेनल्टीज़ क्या क्या है RBI के अंदर। सबसे पहली पेनल्टीज़ है, अगर कोई व्यक्ति जो है उसको कोई डॉक्यूमेंट या प्रोड्यूस करने के लिए कहा गया है, अगर वो प्रोड्यूस नहीं करता, अगर उसको कहा गया है कोई डॉक्यूमेंट लेके आने के लिए, अगर वो नहीं लेकर आता तो उसको एक लाख रुपए तक का फ़ाइन लग सकता है। ये RBI Act के RBI Act कहता है। ओके, आगे हम बात करते हैं, अगर कोई व्यक्ति फॉल्स स्टेटमेंट दे देता है, कोई गलत गलत स्टेटमेंट देता है, उसको भी सज़ा हो सकती है तीन साल तक की। ओके, और फ़ाइन भी लग सकता है। ओके गाइस, अगर कोई व्यक्ति जो है उसको कोई भी क्रेडिट इंफॉर्मेशन मतलब कि अंदर की खबर जो है बाहर देने के लिए बाहर देना प्रोहिबिटेड है। ओके, अंदर की खबर बाहर देना, RBI के अंदर की खबर बाहर देना प्रोहिबिटेड है। अगर कोई व्यक्ति ऐसा करता है तो उसको भी है इसमें पनिश किया जाएगा under the RBI act. Okay, punish किया जाएगा। सो गाइस, बस यही था RBI Act के अंदर। I hope आपको ये दोनों वीडियो अच्छी लगी होगी, पहले भी वाली वीडियो और इस वाली भी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको इस वाली वीडियो से भी रिलेटेड कोई भी डाउट है, please go to comment box, comment box में जाइए, कमेंट करिए, मैं आपके कमेंट का ज़रूर आंसर करूँगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आप प्लीज़ हमारी वेबसाइट पे भी विजिट करिएगा, वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां पे जाकर नोट चेक कर सकते हो, आपको Bare एक्ट्स मिल जाएंगे, आप वहां पे जाकर Bare एक्ट्स भी परचेज़ कर सकते हो। कोई भी Bare Act परचेज़ करना हो आपको RBI का Bare Act भी वहां पे मिल जाएगा, डाउनलोड कर सकते हो। ओके, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा ताकि आपको आगे अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहे।
Thank you so much guys for watching. Subscribe for more videos.